मेरे पास रेलमी 8 5G phone है और आप देख सकते हैं यहां पर टच वर्क नहीं कर रहा है तो हम आज इस वीडियो में आपको बताएं कि कैसे find करना है टच में problem है या बोर्ड में problem है या जैसे मैं यहां पर प्रेस किया और सब्सक्राइब जैसे ऑफ करने कोजिज कर रहा हूं तो यह चला जा रहा है कि अभी मैं ने फिर से आपशन किया पावर का तो यह देखिए ऑन फ्री स्टार्ट को आ श्लम नारा छैसे से में यहां पर टुच करूंगा पर चला जाएगा अब जैसे वोल्यूम है इसको डेकिए आप जैसे अड़नी से ठवबाए काफिया यहां प sudah पर खिर तो चला जाएगा मतलब जैसे टच कर कि आपके सामने है तो यहां पे कच्टूमर का भी कहना यह है कि सौफ्ट अपड़ेट करने के बाद में यह प्रोभलम आया है फिर भी हमने यहां पे टेस्ट किया चलियो उसके बाद जो है मैं यहां पे फ़लेश कर रहा हूं आप देख पा रहे हों यहां पर मुझे फ्लेस फाइल लेना है वो ओल्ड वर्जन लेना है ठीक है मैं यहां पर ओल्ड वर्जन का जो फाइल है उसको फॉन में डाल रहा हूं झाल यहां जो खाइल कि यहां पर फ्लेशिंग जो है चल रहा है और यह देखिए फ्लेश है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है चलिए हम चलते हैं फॉन की स्क्रीन पर और वहां पर आपको दिखाते हैं कि फॉन चालू हो रहा है यह देखिए यहां पर रेल में लिखा हुआ आ गया तो थोड़ा वेट करेंगे तो यह फॉन चालू होगा और फॉन को ओन होने दें उसके बाद हम करेंगे तो मैंने थोड़ा वेट किया और उसके बाद में यह फॉन जो है ओन हो चुका है देखिए चलिए यह यह देखिए काई यहां पर नेक्स्ट कर रहा हूं तो यह नेक्स्ट सब कुछ काम कर रहा है ठीक है जो हमरा प्रॉल्म है वह सोफ्टर से था और कैसे चेक किय हमने यह सब आपको दिखाया है हमने और तो गाइज यह वीडियो अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हाँ साथ में बैल आइकन को फ्रेश करने ताकि ऐसे ही जो है नोट्रिकेशन आपको फर्स्ट व वर्जन जो फ्लेश किया है और वर्जन वह आपको यहां पर देखने को मिलेगा यह देखिए जो हमने फाइल डाला है वही यहां पर है तो थैंक्यू गाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें